नमस्कार दोस्तों आजकल गर्मी बहुत पढ़ रही है और लॉकडाउन के करण हम सब घर में हैं इसलिए आजकल मार्केट में जो भी फ्रूट्स अवलेबल हैं उनसे हम बनाएंगे हेल्दी, टेस्टी, एनरजेटिक और फैड रिड्यूसिंग ड्रिंक तो चलिए इसको बन जैसे कि आपको दिख रहा है और यह पापाया के भी छोटे-चोटे पीस्स कर लिये हैं यह औरेंज के जो स्लाइसे अंदर से निकले उन में से हर में से बीज निकाल दिया है ताकि जब हम जूस निकाले तो बीज का कड़वापन उसमें ना आए औरेंज के स्लाइसे अच् पीनी ओर एंच का जूस है अब मैं इस जूस को बड़े वाले गलास में डालूंगे से इसके अंदर मैं थोड़ा सा पापाया डालूगे पापाया हमारा डाइजेश्रम को इंप्रूफ करता है हमारेजिशन को इंप्रूफ करेगा उसके बाद ही हम वाटर्मेलन डालेगे वाटर मेलन के भी मैंने बीज निकाल दिये हैं और ये भी हमारे डाइजेशन के लिए और हमारे अंदर वाटर की कमी को पूरा करता है इनको हम डाल देंगे और इनको डालने के बाद इसके अंदर हम एक चम्मच शेहड डालेंगे ये हमारे वेट को रिड्यूस करेंगे और इसको हमें स्टर कर देंगे अच्छी तरह से वेट को रिड्यूस करेंगा हमारे और साथी साथ इसमें थोड़ा सा हम लैमन भी आड़ करेंगे इसके हम बीज निकाल देंगे लैमन के और लैमन को इसमें एड़ करेंगे में आज़म इसमें ऊड़ा सा काली मिर्ची स्प्रिंक्ल कर रहे हैं और नमक कर रहे हैं इसको निस्टर कर देंगे ये हमारा बहुत ही हेल्दी एनर्जेटिक ड्रिंक बनके तयार हो गया है इसको आप मॉर्णिंग में पीजिए तो आपको बहुत अच्छी भूख लगेगी और आप दिन बार एनर्जेटिक फील करेंगे और आपके वेट को रिड्यूस करने में भ सब्सक्राइब करें ताकि टाइम टू टाइम में आपको अपनी अच्छी अच्छी रेसिपी बेज सकूं नमस्कार